हेलो स्टूडेंट, आप सभी लोग थर्ड राउंड की counseling का वेट कर रहे थे, तो थर्ड राउंड की counseling तो स्टार्ट हो चुकी है। बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो थर्ड राउंड की counseling का वेट कर रहे थे, लेकिन आपको ये भी पता होना चाहिए कि थर्ड counseling के लिए कितनी टोटल सीटें अभी पूरे ऑल यूपी में वैकेंट हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो अच्छी सीट के लिए ही वेट कर रहे थे। बहुत सारे स्टूडेंट ये भी अपग्रेड कराने के लिए वेट कर रहे थे। तो मैं आप सभी को बता दूँ, यहाँ पर इन्होंने एक चीज़ मेंशन की है, eligibility criteria for round third. यहाँ पर इन्होंने दे रखा है all the candidates are eligible for participating in round third except those who have been allotted any seat other in round first और राउंड सेकंड। मतलब कि इन्होंने कह दिया है कि फर्स्ट राउंड या सेकंड राउंड में जिन्हें सीट मिल गया था वो लोग पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। अगर आप अपग्रेड करना चाहते हैं तो मुझे लगता है कि यहाँ पर आपको मौका नहीं मिलेगा, लेकिन एक बार आप लोग रजिस्ट्रेशन करके देख लीजिए। अगर रजिस्ट्रेशन करने का ऑप्शन देता है तो आप लोग रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं अपग्रेड कराने के लिए, ठीक है। और यहाँ पर आप सभी को ये भी पता होना चाहिए कि रजिस्ट्रेशन ओनली 21 जनवरी तक होगा, मात्र आपके पास ज़्यादा दिन का टाइम नहीं है। मतलब आज तो स्टार्ट हुआ है, बहुत सारे लोग नहीं करेंगे, तो कल 19 से 19 को करेंगे या फिर 20 या 21, मान के चलिए आपके पास 3 दिन का टाइम है रजिस्ट्रेशन करने के लिए। अब बात रही रजिस्ट्रेशन भी आप लोग कर लेंगे, लेकिन ये भी पता होना चाहिए कि टोटल सीट कितनी बची है। तो आप सभी को कुछ नहीं करना है, वेबसाइट पर आ जाना है, ठीक है, थोड़ा सा रिफ्रेश करना है। अगर आपके में ऐसा दिख रहा है तो कोई अच्छी बात है, नहीं दिख रहा तो एक बार रिफ्रेश कर लेना। रिफ्रेश करने के बाद नीचे आ जाना, तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हो लिखा हुआ सीट डिटेल्स, यहाँ पर साफ साफ दे रखा है सीट अवेलेबल राउंड थर्ड, ठीक है। तो आप सभी को ये डाउनलोड कर लेना है। बाकी का मैं इस सीट डिटेल को टेलीग्राम पर भी शेयर कर दूंगा, तो वहाँ से आप लोग देख सकते हो टेलीग्राम पे मेरे। और हाँ, आपको कंप्लीट पता चल जाएगा कि, कि किस कॉलेज में और कितनी सीटें खाली हैं। मतलब आप मान लिया जैसे डीएमएलटी आप सभी को करना है किसी भी कॉलेज से, मान लिया जेएसवीएम से आपको डीएमएलटी करना है, तो यहाँ पर आप सभी को पता चल जाएगा कि जेएसवीएम कॉलेज में कितनी टोटल सीटें वैकेंट हैं डीएमएलटी कोर्स की। तो हर कॉलेज की लिस्ट है यहाँ पर, इसमें आप लोग चेक कर सकते हो, हर कॉलेज की लिस्ट दी गई है कि किस कॉलेज में और किस कोर्स में कितनी सीटें वैकेंट हैं। तो सारी चीज़ें यहाँ से आप सभी को पता चल जाएंगी। और मैं ये लिस्ट टेलीग्राम पर भी शेयर कर दूंगा, अगर आपने टेलीग्राम ज्वाइन कर रखा तो अच्छी बात है, नहीं किया है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है टेलीग्राम ज्वाइन करने का, आप लोग एक बार डिस्क्रिप्शन चेक करना, वहाँ से आप सभी ज्वाइन हो सकते हो। तो चलिए मैं आप सभी को थोड़ा सा सीट डिटेल भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों आप सभी लोग देख सकते हो ये टोटल लिस्ट है जो कि मैं टेलीग्राम पे भी शेयर कर दूंगा, वहाँ से आप सभी को मिल जाएगी। यहाँ पर हर कॉलेज की लिस्ट प्रोवाइड की गई है कि किस कॉलेज में कितनी टोटल सीटें वैकेंट हैं, यहाँ पर आप सभी देख सकते हो। और यहाँ पर कोर्स की भी लिस्ट प्रोवाइड की गई है, यहाँ पर देख सकते हो ये सारे के सारे कोर्स हैं जो कि यहाँ पर अवेलेबल हैं। हर कोर्स की यहाँ पर सीट भी दिखाई गई है कि किस कोर्स में कितनी सीटें वैकेंट हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर लैब टेक्नीशियन जिससे दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ से आप सभी लोग देख सकते हो कि लैब टेक्नीशियन में टोटल कितनी सीटें वैकेंट हैं और किस कॉलेज में वैकेंट हैं। तो और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, यहाँ पर जितनी सारी सीटें यहाँ पर हैं सभी की सभी ज़्यादातर you are open में है, मतलब जनरल कैटेगरी में रखी गई हैं, जिसमें हर कैटेगरी के स्टूडेंट ले सकते हैं। यहाँ पर कैटेगरी वाइज यहाँ पर सीटें नहीं बची हुई हैं, मतलब आप एससी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ओबीसी से बिलोंग करते हैं, तो यहाँ पर आप सभी ये जान लो कि आपको कोई प्रकार का रिजर्वेशन फिलहाल नहीं मिलेगा, क्योंकि जो सीटों की संख्या है आपकी कैटेगरी में वो है ही नहीं यहाँ पर।
ओनली जनरल कैटेगरी मतलब यूआर कैटेगरी में टोटल सीटें बची हुई हैं। यहाँ पर मैं आप दिखा सकता हूँ, यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हो यूआर ओपन लिखा हुआ है, जितनी टोटल सीटें यूआर ओपन में, बाकी का आप लोग ये भी देख सकते हो ओबीसी ओपन, एससी ओपन, यहाँ पर कहीं कहीं पर एक दो सीटें हैं, बाकी का सारी की सारी यूआर ओपन में है। लास्ट में आप ये भी देख सकते हो टोटल सीट काउंट, ठीक है। तो जितने भी कोर्स में टोटल सीटें बची हुई हैं सारी की सारी यहाँ पर दिख रही हैं। तो इस लिस्ट में आप सभी लोग देख सकते हो, उस हिसाब से आप सभी को रजिस्ट्रेशन करना है। अगर आपको लगता है कि आपको जो कोर्स जो कॉलेज पसंद है वहाँ पर सीटें वैकेंट हैं तो ज़रूर आप लोग पार्टिसिपेट कर सकते हो। मैंने पहले ही बताया है कि यहाँ पर ऑफलाइन मेरे हिसाब से नहीं होगा, ऑनलाइन ही आप सभी को सीट अलॉट की जाएगी, क्योंकि यहाँ पर सीटों की जो संख्या है वो बहुत कम बची है। और आप लोग ये भी पूछ रहे हो कि अपग्रेड कर सकते हैं कि नहीं, तो मेरे हिसाब से अपग्रेड करने का यहाँ पर इन्होंने ऑप्शन नहीं दिया है। फिर भी एक बार रजिस्ट्रेशन करके देख लीजिए, अगर रजिस्ट्रेशन होता है तो अपग्रेड करने की कोशिश कीजिए। फिलहाल जिन लोगों को कोई कोर्स कोई सीट नहीं मिली थी तो वो लोग ज़रूर यहाँ पर पार्टिसिपेट करेंगे। और कमेंट में ये भी बता देना कि रजिस्ट्रेशन कितने रुपए का हो रहा है, क्योंकि मैंने अभी चेक नहीं किया है कि कितने का रजिस्ट्रेशन हो रहा है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। फिर भी कोई क्वेश्चन है तो कमेंट जरूर करना और मेरे telegram group को ज्वाइन कर लो, वहाँ पर जो सवाल हैं आप सभी मुझसे पर्सनल पूछना चाहते हो तो पूछ सकते हो।